चलिए स्टर्ट किया जया नमस्कार दोस्तों आप सभी का फिर से स्वागत है आज आप लोग पढ़िएगा दो इंशर्ट ओपरेशन और तीन डिलीट ओपरेशन तो उनमें से आप पहला कीजिए लिखे इंशर्टिंग और न्यू नोड आफटर और नोड वैल्यू या आफटर और गिवें नोड चलिए मैं एक्जाम्पल देता हूँ आपको ठीक है अपने प्रिवेस एक्जाम्पल दिख लीजिए आई एल ओ ए आप माल लिजिए आप इस इस पर्टिकुलर ओ वैल्यू के बाद नोड को इंशर्ट करना चाहते हैं तो नोड कहां इंशर्ट होगा इस प्लेस पे इस प्लेस पे एक निव नोड को आप इंशर्ट करना चाहते हैं तो क्या करना पड़ेगा अगर इस पेस है तो ठीक है एक निव नोड लीजिए उसको यहां इंशर्ट कीजिए और इसका जो नेक्स पार्ट है उसको इनिशर्ट करें जिए इसके वेल्यू के साथ ठीक है और इस निव नोड का जो नेक्स है उसको पीट यहां और ये तो इस तरह से आपने निव नोड को इंशर्ट कर पाईयेगा तो सब से पहले क्या करना पड़ेगा आपको step no.1 आप allocate कीजिए memory अपने new node को और उसका जो data part है उसको आप उस value से insulize कीजिए जो आप देना चाहते हैं आले जे लो भी हम यह लो वी देना चाहते हैं वी से insulize की हमने उसके बाद आप दो pointer variable दीजिएगा ptr या पिडी ptr और उन दोनों को इस तरह से move किजिएगा कि आपका ptr जैसे ही इसको पाता है ok that is the number that is the norm जिसके बाद आप store करना चाहते हैं या यह हुआ character है जिस character के बाद आप value को store करना चाहते हैं जैसे ही आपका ptr उस number को पाता है आप एक while loop लिजिएगा उसको टर्बिनेट कीजिएगा ठीक है तो ptr ptr और insulize कीजिएगा तो algorithm में आपको कराते रहा हूं और साथ-साथ में मैं इसको आपको explain भी करा दे रहा हूं ठीक है तो दीखे तो condition no.1 algorithm stick no.1 job चली नहीं रहा है टिक से देखें अगर आपको null मिलता है मतलब क्या है कि memory में कोई space नहीं है तो आप simply message देजिएगा क्या ओवर्फ्लोव देख पार है अब ओवर्फ्लोव और अपका go to step step माल लिजेए आपके avail के पास एक blank memory पड़ा हुआ है तो आप इसको क्या तीजिएगा अपने new node को in slice के सिएगा step number two new node को in slice के सिए जो आपका available memory है वो तो इस पार्ट is in slice with what new node अभी भी आपका avail इसी point को point के रखा है आप available को एक increment कर दिजिए 30 वा फ्रेपूल में जो next free memory है उसको hold का के रखे stick number three will next what is the avail next that is seven and it is gross अबल निक्स 7, come to this point and it will be moved from there, here and it will come to this point that is this memory location strip number 4 उसके बाद आपका जो new road है this one इसके data part को आप initialize किजिए जो value आप उस new node में रखना चाहते हैं value in this case, what we put here V आप इसको नहीं भी लिखेगा तो भी चलेगा उस value को आप initialize किसी है क्या उसके बाद आजाएए आप step number 5 आप दो pointer variable नी लिचे that is pre-ptr और एक ptr pre-ptr और ptr में relation क्या है कि ptr जो है सब समय आपका जो है next node को hold करके रखेगा अगर ptr ने second node को hold करके रखा है तो pre-ptr first node को hold करके रखेगा इस तरह या आप उसको तो नामी देती जी ना को मन टेक है क्या आपका जीचे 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 तो देखे this, this, this and अडेको को वना है that is प्री पीचियर और पीचियर इसका नाम देते है इसिता है इसिता सबसे में क्या एक कदम जो है इसका भी एक नम देते है यस इसिता सबसे में एक कदम आगे जरती है इस जनल तो इन दोनों पॉइंटर वैरियेबल को सबसे पहले आप अपने जो फर्स्ट नूर्ड है उसका एड्रेस उन दोनों को देती चाहिए तो यहां हमने एक स्टेप में करे रहा हो इस दो ठीक से चलता नहीं है पी पी टीर और पी टीर इन दोनों को स्टार्ड को वैन देती तो आपका इस-स तो और यास यह दोनों कहां पॉइंट करके रखेंगे this point पर that is PTR and pre-PTR यहां भीरते हैं आपका सुबिदा होगा आपके लिए that is नाम दे देखे हैं pre-PTR देखे हैं चोड़ी और PTR holding the address of the first node इसके बाद आप अपने pre-PTR और PTR को यहां yes और इस सिता को इस तरह से बढ़ाईए कि इस सिता को अगर वह particular node मिल जाता है जिसके बाद यह पर्टिकुलर node का value मिल जाता है माले जह हम O के बाद image rise कर रहे थे तो जैसे ही उसको वह number यह जैसे ही वह character O मिलता है वह वहीं पर रुख जाएगी और आगे नहीं जाएगी ठीक है तो जस्ट एक while लोग चबा दीजिए while यह repeat कीजिएगा repeat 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 two step होगा आपका seven and eight seven and eight while pre-ptr का जो data है not equal to that character जैसे आपका pre-ptr का जो data part है अगर उस character के equal नहीं होता है तब तक क्या है दोनों एक के एक step movement करेंगे जैसे ही pre-ptr या इसी का को जैसे ही sorry yes को जैसे ही एडिटा मिलता है यहां के stop हो जाएगे so just simply step number seven और आपके step number eight ptr का जो next time आप उसको बढ़ा देजे यहां पर आपका end of while loop end of while देखे इसको track down करते हैं इस part को अब इस part पर यह part को आपका पहले से clear है इस part को हम track down करते हैं देखे अज़िए इसको एट आइए let this part be going like that और हम concentrate करेंगे इस part पर ptr pre ptr ptr के पास जिस condition पाजी ptr data क्या है आई और अब क्या find out करना चाहते हैं कौन से character किस character के बाद आप stop कीजिएगा that is o o जैसे ही आपको मिलेगा आपका pre ptr का movement जो है और ptr का movement जो है stop होगा pre ptr data what it will be i that is the loop के अंदर आ जाएगा ptr pre ptr pre ptr ptr तुरों एक ही first node को hold करें रखा है उसके बाद यहां देखिए ptr next ptr जो variable है उसको हम next node को hold करने के लिए एक आगे बढ़ा रहे हैं again this will be considered ptr data ptr में अभी किस node को access करके रखा है second node को second node का address आपके pre ptr में store होगा तो pre ptr यहां से हट जाएगा और किस node के पास आ जाएगा इस node के पास ठीक है that node उसके बाद यह strip ptr next ptr अभी फिलाल यहां था ptr यहां से हट जाएगा और ptr किस node के पास आ जाएगा इस नोर्ड के पास अगें चाहँ अगें चेगा प्री PTR data pre ptr data what it will be i.e. then again ptr pre ptr तो ptr यहां इस node को रखा हुआ था तो यह जो node है इसका address content क के रखेगा देन आपका प्री प्र आगया कहा पर यहां पर ठीक है और इस पर अगें फोलो प्र नेक्स्ट प्र यह प्र यहां से हट जाएगा यह कहां आ गया इस नोड के पास वाइल लूब में आ जाए फिटी और प्री पीटी यार डेटा प्री पीटीर डेटा वट विल्यू फाइड ओ इसी के बाद तो हमको इंसर्ट करना था त्रेलूब क्या होगा तर्मेंड हो जाएगा नौट इकोल टू चरेक्टर के लिए था उसने क्या किया प्रीट्या और जिस value के बाद आप insert करना चाहते हैं उसलिए को find out कर लिया तो वहीं पर आपका terminate हो जाएगा